हलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले JST Registration का certificate download कैसे करें तो certificate download करने के लिए simply चलते हैं अपने website पे, JST के portal पे तो हमारी जो website है JST.gov.in आपको simply type करना है and enter करना है आप जैसे इस website पे जाते हैं, आपका पहला जो interface आपको जो निकल के आएगा वह interface कुछ कोई-ौ तरह का हुगा। यह जो पहला option आपको देख रहा है इस पर आपको click करना हो इसे click करने वाद यहां से login करना है उस पर click करते हैं यहां पर username and password का आएगा,को username and password यहां put करना है, username and password के बाद log in करना है, login करते हैं यह हमारा जो interface है है आपका JST Portal का को जो है interface, यह homemade screen है, homepage है. तो यहांपे आने के बाद आपको simply क्या करना है, सबसे उपर यहां पर देखिए कुछ options है, इस option में जो second tab है, यह second tab में आपको दिखाता हूँ, यहांपर इूछ option में यहां पर देखिए service है, second tab पर click करना है, इस पर click करने नीचे कुछ options आ जाएंगे और यहां पर लिखा user service user service पर click करना है आपको user service पर click करने के बाद यहां पर देखें नीचे और भी options आएंगे जिसमें यहां पर लिखा view download certificate तो यहीं पर आपको इसे click करना है यहां पर एक छी ध्यान देने वाली बात है देखें इसे open करते हैं पहले open करने के बाद ध्यान देने वाली बात यह कि यहां पर देखें download का तो है बट इससे बड़ी problem यह होती है बहुत वार कि किसी भी reason से हमने address change किया होता या कुछ और हो तो यह date जो है यह देखी जहां पर भी मेरा mouse है इस date को देखना बहुत जरूरी है because हम जो है rename करते हैं या amendment करें कुछ भी changes करते हैं तो यहां पर आपको जो सबसे new update हो उस पर click करना हाला कि इस case में आपको दिख रहा है सिर्फ एक ही है डाउनलोड करने के बाद देखें यह पूरा हमारा जो है JST portal है और यह सारा हमारा certificate है तो इस तरह का आपका certificate आ जाएगा इसे simply क्या है आप यहां चेक आउट कर सकते हो इसे download यहां से already यह हो गया है अगर आप इसे print देना चाहो तो यहां से print दे सकते हो तो बस इतना ही था इस topic में easily आप भी download कर सकते हो अगर कोई problem आती है आप मुझे comment drop कर दो मैं और मेरी team आपका जो है reply करेगी और कोई भी किस इसी भी तरह कि कोई problem होती है JST से related income tax से TDS से आप हमें comment drop कर सकते हो I hope यह video आपके लिए useful रहा होगा